हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, फागुन का महीना और तन हो गया फिर पलाश सा, मन महुए का फूल, फिर फगवा की धूम, फिर रंगों की धूल और ढोल मजीरे बजेंगे चहुं ओर, उड़ेगा अबीर और गुलाल, रंग करेंगे दम भर उधम, बहकेगी सबकी चाल। देखो नटखट फागुन कर रहा है अंतर मन को तंग, चलो मन भर होली खेले, मन में रहे न मलाल, फागुन फगवा लेकर आया है प्रेम और सौहार्द का त्यौहार। तो दोस्तों, हमारे देश में दिवाली के बाद सबसे प्रमुख और प्रसिद्ध त्यौहार है, दो दिन तक मनाया जाता है। वसंत ऋतु में हर्ष उल्लास के साथ होली का ये वसंत उत्सव और काम महोत्सव मनाया जाता है। हमारे धर्म में जितने भी बड़े-बड़े त्यौहार हैं, सभी को सिद्धि पूर्ति और मनोकामना पूर्ति का पर्याय माना गया है। चाहे दिवाली की रात हो, जन्माष्टमी हो, महाशिवरात्रि हो या फिर होली हो, सभी को सिद्धि रात्रियां मानी गई है। और ऐसी मान्यता है कि इन रातों में योग योगिनियां जागृत रहती है, इसलिए इन रातों में विशेष साधनाएं की जाए, पूजा पाठ किया जाए, कोई भी उपाय किया जाए तो इसका शीघ्र फल प्राप्त होता है। इस दौरान, होली के दौरान अ, सभी शुभ कार्य बंद हो जाते हैं। आठ दिन पहले से ही होलाष्टक लग जाता है और इस बार होलाष्टक 28 फरवरी को लग रहा है, मंगलवार के दिन से, और 7 मार्च 2023 मंगलवार को होलिका दहन किया जाएगा। होलाष्टक होलिका दहन से आठ दिन पहले लगता है। होलाष्टक के दौरान अष्टमी के दिन चंद्रमा, नवमी के दिन सूर्य, दशमी को शनि, एकादशी को शुक्र, द्वादशी को गुरु, त्रयोदशी को बुध, चतुर्दशी को मंगल और पूर्णिमा को राहु उग्र स्वभाव में रहते हैं। और इन ग्रहों के उग्र होने के कारण मनुष्य के निर्णय लेने की क्षमता कमजोर हो जाती है, जिसके कारण इंसान कई बार गलत-गलत काम करने लग जाते हैं, हानि की आशंका बढ़ जाती है। इसीलिए ये आठ दिन कोई भी शुभ काम ना करते हुए फिर आठवें दिन होलिका दहन की महान रात्रि आती है, जहां हम अपने जीवन की सारी नेगेटिविटी अग्नि में आहुति के साथ खत्म कर देते हैं। देखा जाए तो घर घर महायज्ञ होता है, सारे समाज के साथ मिलकर आप एक महाहवन करते हैं और इस महान अग्नि में हमारे घर की हो, हमारे मन की हो, तन की हो, सूक्ष्म शरीर की हो, सभी निगेटिविटी इस महायज्ञ के ताप से नष्ट हो जाती है। होलिका दहन का दिन इस बार सात मार्च को है। आप सभी को मैंने पहले बताया, मंगलवार पूर्णिमा तिथि की शुरुआत हो रही है छः मार्च को दोपहर को चार बजकर सत्रह मिनट से और पूर्णिमा तिथि की समाप्ति होगी सात मार्च को दो हज़ार तेईस में शाम को छः बजकर नौ मिनट पर। ऐसे में उदय तिथि के अनुसार फागुन पूर्णिमा सात मार्च को ही मनाई जा रही है।
भद्रा पूछ इस बार देखिए सुबह सुबह बारह बजकर तियालीस मिनट से सुबह दो बजकर एक मिनट तक है और भद्रा मुख है सुबह दो बजकर एक मिनट से सुबह चार बजकर ग्यारह मिनट से। भद्रा काल में सभी को पता है कि होलिका दहन नहीं किया जाता है, तो इस बार नहीं है पूरे दिन भद्रा का साया, तो होलिका दहन शाम को छः बजकर चौबीस मिनट से रात को आठ बजकर इक्यावन मिनट तक की जाएगी। जो लोग भी रंग वाली होली धुलेंडी करना चाहते हैं वो बुधवार को 8 मार्च को मनाएंगे। इस दिन धृति योग है 6 मार्च को रात को आठ बजकर चौवन मिनट से 7 मार्च को रात्रि में नौ बजकर चौदह मिनट से रहने वाला है। इसके बाद शूल योग रहने वाला है और प्रतिपदा तिथि शाम को सात बजकर बयालीस मिनट तक ही है। उत्तर फागुनी नक्षत्र है जिसके स्वामी, अ, राजा सूर्यदेव हैं, ग्रहों के राजा हैं, तो इसलिए इस दिन बहुत ही शुभ मुहूर्त है। अपने समय के अनुसार जो बताया गया इसमें आपको होलिका दहन करना चाहिए। भद्रा में क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि पा-, पंचांग में सातवें करण का नाम विष्टि है और यही भद्रा के नाम से जानी जाती है। भद्रा को शनि देव की बहन और सूर्य की पुत्री भी मानी गई है। इसका सत्य, इसका स्वभाव भी अत्यंत ही तामसी और क्रोधी है और कई बार भद्रा के कारण आप देखते होंगे कि होलिका दहन के मुहूर्त को लेकर के समस्याएं पैदा होती है, लेकिन इस बार भद्रा फागुन पूर्णिमा तिथि में लग रहा है, लेकिन होलिका दहन के सुबह ही खत्म हो जा रहा है। 6 मार्च को भद्रा शाम को चार बजकर सत्रह मिनट से सुबह 7 मार्च को सुबह पाँच पंद्रह तक रहने वाली है और भद्रा का वास धरती पर रहेगा। बाकी भी पूर्णिमा की पूजा के लिए इस दिन जो मुहूर्त जानना चाहते हैं तो लिस्ट देख लीजिए। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से बारह तैंतालीस, विजय मुहूर्त है, गोधूली मुहूर्त है, अमृत काल है, सायन संध्या मुहूर्त है, निशिता मुहूर्त है शाम को ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट से बारह तैंतीस तक। तो अगर समय पर आप नहीं कर पाए होलिका दहन किसी वजह से तो इन मुहूर्तों में भी कर सकते हैं। ध्यान रखें, घर में हो या फिर आसपास कभी भी होलिका दहन किया जा रहा हो तो घर के सदस्यों को इसमें अवश्य शामिल होना चाहिए। इस दिन सुबह सुबह ही रसोई बना ले, पूरियाँ, कचौड़ियाँ, पुए, दही बड़े, दाल की बर्फी, गुझिया, पापड़, सांगरी, जो भी आपके घर पे बनता है वो आपको अपने नियम के हिसाब से, अपने ध-, अपने जो आपके कल्चर में है उसके हिसाब से बना लेना चाहिए। सूर्यास्त के पहले तक रसोई पूरी हो जानी चाहिए, क्योंकि पितृ के निमित्त इस दिन जो बड़ा भोजन बनता है इसमें आपको पितृ के निमित्त थोड़ा भोजन अवश्य निकालना चाहिए। उसके पहले जूठन ना डालें कि रसोई बना रहे, बच्चा आया मम्मा पुआ दे दो तो जल्दी से एक पुआ दे दिया, मम्मी दही बड़े दे दो तो जल्दी से दही बड़े दे दिए, ऐसे ना करें। पहले पूरी रसोई होने के बाद एक थाली भोग भगवान को लगाइए, फिर थोड़ा सा भोजन पितृ के नाम का निकालिए, चाहे एक पीस मिठाई ही निकालिए, किसी ब्राह्मण को किसी गरीब को दीजिए। जो पितृ की थाली रहेगी वो ब्राह्मण को, गरीब को, गऊ को, किसी को भी खिला सकते हैं।
ये करने के बाद थोड़ा सा, थोड़ी सी मिठाई लेकर के ठंडी होली अवश्य पूजनी चाहिए। अगर आपके घर पे स्त्रियां ठंडी होली की पूजा करती है तो जहाँ पर होली मंगलने वाली है, यानी रात में जहाँ पर आपके घर के जेंट्स जाएंगे पूजा करने के लिए, वहीं पे सांझ होने के पहले स्त्रियां जाकर ठंडी होली की पूजा करके आ जाती है। और छोटे भर, छोटे बच्चे हों आपके घर पे तो उन्हें भी ठंडी होली की पूजा करने अवश्य ले जाना चाहिए, इससे बच्चों की रक्षा होती है। कुमकुम चावल, जो भी आपके प्लेट में पूजा की थाली में क्या-क्या होना चाहिए, कुमकुम चावल, कलावा, नारियल, अबीर गुलाल, लौंग, कपूर, पुष्प, सात हल्दी की गांठ रखनी है। कच्चा कुकड़िया यानी कच्चा सूत चार पांच ले लीजिए, क्योंकि होली के अगले दिन जो लोग सुबह सांपदा का डोरा, लक्ष्मी माँ का डोरा लेते हैं, वो भी लेना होता है। और सात फेरी भी लगेगी कच्चे सूत के साथ, इसलिए वो ले लीजिए। जौ की बाली, चने की झाड़ी, जल का लोटा, भोग जो आपने भोग बनाया वो एक ठंडा दिया लिया जाता है जो बिना जलाए वहाँ छोड़ कर आते हैं। कलावा, धूप, अगरबत्ती, माचिस, गोबर के बड़कुल्ले जिनके यहाँ बनते हैं, गोबर के बड़कुल्ले अवश्य ले जाने चाहिए। और चुनरी होलिका को चढ़ाने की अगर इच्छा हो तो वो चढ़ाइए, नहीं तो कलावे से ही चुनरी का भाव कर देना है। अगर आपको मैं आगे उपाय बताऊंगी बहुत सारे वीडियोस में, और आप पिछले साल के वीडियोस भी देख सकते हैं, मैंने बहुत सारे उपाय बताए गए हैं। तो अगर वो सब उपाय के हिसाब से आप चीज़ें ले जाना चाहते हैं तो जो भी उपाय करने की चीज़ है वहाँ ले जाइए। अब ठंडी होली के पास जाकर पहले जहाँ डंडा रोपा गया है वहीं पर जाकर सबसे पहले डांडा यानी कि प्रहलाद का भाव होता है डांडा, जिसको निकाल लेते हैं होलिका दहन के बाद, जिस डंडे को निकाल लिया जाता है प्रहलाद का भाव करके, उस डंडे की सबसे पहले पूजा करनी है। फिर होलिका को तिलक करना है, दोनों की पंच उपचार पूजा करें, जल आदि चढ़ा के फिर भोग चढ़ाइए। एक ठंडी होली वाला बड़कुल्ले की माला अगर आपके यहाँ बनती है तो बड़कुल्ले की माला लेकर के जाइए। सूत से सात परिक्रमा लपेटते हुए कीजिए। इसके बाद ठंडा जल डालिए और दीपक जलाकर वहाँ रख दीजिए। इसके बाद बच्चों को भी टीका चावल करके धोकाइए। इसके बाद बिना मुड़े घर आ जाइए, गीत गाएं और रात को सभी पुरुष वापस उसी स्थल पर शुभ मुहूर्त में जाएं जो मुहूर्त बताया गया है। और स्त्रियों ने ठंडी होली की जो पूजा की थी, अगर आपके यहाँ नहीं जाते तो ना जाएं, वरना पुरुषों के साथ आप भी जाएं। और पुरुष एक पकड़ ले, एक बड़कुल्ले की माला हाथ में ले ले। सभी पुरुष की एक एक बड़कुल्ले की माला बनती है, सारी माला एक साथ नहीं ले जानी है आपको। घर में, जब घर में ही पहले बड़कुल्ले को चिरचा जाता है, सभी नम, कुमकुम चावल आदि से उसकी पूजा करनी चाहिए, इसके बाद लेके जानी चाहिए बड़कुल्ले की माला। तो घर में जो बड़कुल्ले की माला पीछे छोड़ के जाएंगे वो एक शीतला माई की, एक पितर की, एक छत की, एक हनुमान जी की, ये माला घर पे रह जाएगी, बाकी सारी लेकर के जाइए। जब होली मंगल जाए तो डंडा निकाल कर आप सभी पहले लोग अपने लोग जो भी जौ चने की झाड़ी आपने ईख के डंडे में बांधी है उसको आपको भून लेना चाहिए और अपनी अपनी माला जो भी आप लेके गए हैं पुरुष वर्ग, वो सभी होलिका में अर्पित कर दीजिए।
अर्पित करने के बाद चार या सात फेरी लगाएं और अंत में थोड़ा जल डाल करके वापस आना है। जो लोग भी वहाँ से बाल्टी लेकर के जा सकते हैं, थोड़ी सी छान लेकर के आना चाहते हैं, यानी थोड़ी सी अग्नि घर लेकर के आना चाहते हैं, किसी किसी के घर में पापड़ सेकने का विधान होता है तो उसको लेकर के आप बाल्टी साथ में ले जा सकते हैं। सावधानी पूर्वक वहाँ से घर में सभी चीज़ लेके आएँ। घर में बच्चों के साथ, फैमिली के साथ आप पापड़ बैठ करके भून के खा सकते हैं। स्त्रियां तब तक होली के गीत गाती है, कथा सुनती है और जो ठंडी होली की थाली में हल्दी की गांठ थी, कच्चा कुकड़िया यानी कच्चा सूत था, जौ की बाली थी, वो सभी स्त्रियों को चाहिए कि होलिका को दूर से उसकी झल झल कहते दिखाना, यानी उसकी झलक दिखानी है। इसके बाद अर्घ दे दे स्त्रियां। और पुरुष जब घर लौटे तो सभी छोटे बड़े लोगों के आपस में एक दूसरे का चरण स्पर्श करें, बड़ों का चरण स्पर्श करें और छोटों को प्यार दें, साथ में ही बैठकर भोजन करें। और अगर होली मंगलने का समय बहुत देर रात को होता है तो सभी लोग समय से पहले ही भोजन कर सकते हैं। लेकिन वही बात, जो भी भोग आपने बनाया था वो पहले ही भगवान के पितृ के नाम की आपको निकालनी चाहिए, इसके बाद ही जूठ घालनी चाहिए। होलिका दहन के विषय में कहा जाता है कि प्राचीन काल में हिरण्यकश्यप नाम का राक्षस ने अपने तप से ब्रह्मा जी को प्रसन्न कर एक वरदान प्राप्त किया था कि उसे संसार का कोई भी प्राणी हो, देवी देवता हो, जीव जंतु हो, नहीं मार सकता, यहाँ तक कि कोई शस्त्र भी उसका वध नहीं कर सकता। और इस वरदान को प्राप्त करने के बाद हिरण्यकश्यप घमंड में इतना चूर हो गया कि वह ईश्वर होने का दावा करने लगा। उसके घर में पुत्र पैदा हुआ जिसका नाम प्रहलाद था और प्रहलाद भगवान विष्णु का परम भक्त था। उस पर श्री हरि भगवान विष्णु की कृपा दृष्टि थी। जब हिरण्यकश्यप को इस बात का पता चला तो उसने प्रहलाद को चेतावनी दी कि वो उसके अलावा किसी की भी पूजा ना करे। प्रहलाद के ना मानने पर हिरण्यकश्यप प्रहलाद को जान से मारने की कोशिश करने लगा। आठ दिन तक उसको बंदी बना के रखा और आठवें दिन अपनी बहन होलिका को आदेश दिया कि प्रहलाद को आग में लेकर बैठ जाए। और जब हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका को भक्त प्रहलाद को मारने का जिम्मा सौंपा, होलिका को आग में ना जलने का वरदान प्राप्त पहनकर आग में बैठने से आग उसको जला ही नहीं सकती थी। तब होलिका ने क्या किया, प्रहलाद को मारने के लिए वो वस्त्र पहनकर होली प्रहलाद को गोद में लेकर बैठ गई। भक्त प्रहलाद की विष्णु भक्ति के फलस्वरूप इतनी तेज आंधी चली कि जो होलिका का कपड़ा था वो भक्त प्रहलाद को आकर के ढक गया और होलिका तो जल गई, लेकिन भक्त प्रहलाद को कुछ नहीं हुआ। बोलिए श्री हरि विष्णु भगवान की जय। और इसकी प्रथा के चलते ही हर साल होलिका दहन मनाया जाता है और अगले दिन रंगों की होली खेली जाती है। तो दोस्तों, बुराई को जलाकर खुशियों के रंग में रंगने का त्योहार है, चलिए मिलकर मनाते हैं। और दस चीज़ें जो आपको होलिका दहन में डालना है, कहा जाता है ये चीज़ें अगर आप होलिका दहन में डाल लेंगे तो आपकी सेहत और जेब दोनों हरी भरी होएगी, जीवन की सभी परेशानियां दूर होगी और ये उपाय करने से शीघ्र ही आपको फलों की प्राप्ति होती है। कुछ विशेष चीज़ें हैं जो आपको शास्त्रों में बताई गई है, बड़ी कॉमन सी चीज़ें हैं और पीढ़ी दर पीढ़ी जो लोग भी जानते हैं, अपने बड़े बुजुर्गों की आप बात मानते हैं तो वो सभी जानते हैं कि ये क्या चीज़ें आपको होलिका दहन में डालनी है ताकि आपका भाग्य, दुर्भाग्य जो है वो सौभाग्य में बदल जाए। होलिका दहन पर सबसे पहले आपको और आपके सभी परिवारों को उस दिन हल्दी का उपटन करना चाहिए, सरसों का तेल मिलाकर पूरे बदन पर करना चाहिए। और अगर आपको लगता है आपके घर के ऊपर काला जादू किया है किसी ने, ब्लैक मैजिक किया, किसी ने नज़र बाधा डाल दी, किसी तरह की गलत नेगेटिव एनर्जी आपके घर पर डाल दी गई है, तो आप सभी को, सभी फैमिली मेम्बर्स को या विशेष रूप से किसी एक पर्सन पर लगता है तो उसको ये काम अवश्य करना है। क्या करना है, सरसों के दानों को पीस लीजिए, उसमें हल्दी, दही, शहद मिलाकर उपटन बनाइए, शरीर पर मलिए और जब सूख जाए तो शरीर से जो मैल निकलेगा उसको एक कागज़ में शरीर से छुड़ाकर जमा कर लीजिए। फिर आप पाँच या ग्यारह गाय के उपले, एक मुट्ठी सरसों के दाने, एक नारियल का सूखा गोला ले लीजिए। नारियल का सूखा गोला बीच में से काट लीजिए, उसमें जौ, तिल, सरसों सरसों के जो दाने हैं, शक्कर, चावल और घी भर लीजिए। इसके बाद जब वहाँ जाएंगे तो उसी के अंदर आप साथ में जो उपटन से निकाले गए आपकी गंदगी है उसको भी आपको ले लेना है और होलिका की सात परिक्रमा करनी है। इसके बाद सभी चीज़ों को अग्नि में डाल देना है। माना जाता है इससे तो एक तो निरोगी काया होती है और दूसरा किसी ने कुछ किया धरा है तो वो भी दूर हो जाता है। कारण ये थे कि उपटन में गुरु, शनि, शुक्र, चंद्र से संबंधित वस्तुएं हमने डलाई है जिससे कि विकार दूर होते हैं, नौग्रह की समस्याएं दूर होती है। अब अगर आप लंबे समय से आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं, कोई उपाय काम नहीं कर रहा है, तो आपको क्या करना है, जहां पर होलिका दहन होना है वहीं पे स्थान पे जाके पहले ही एक गड्ढा खोद दीजिए। थोड़ा सा एक चांदी, पीतल और लोहे का टुकड़ा किसी भी सोनार से ला सकते हैं, उसको लेकर के मिला के वहाँ चुपचाप दबा दीजिए। और जब होलिका दहन हो जाए, होलिका दहन हो जाने के बाद इन टुकड़ों को निकाल लेना और फिर मध्यमा उंगली का छल्ला बनवा करके, जो पुरुष है वो दाहिने हाथ में और जो स्त्रियां हैं वो बाएं हाथ में एक कट के साथ इस छल्ले को बनवाना है, पूरा गोल छल्ला नहीं बनवाना है और इसे धारण कर लेना है। जो भी लोग बना बनाया छल्ला चाहते हैं इस प्रकार का, तो हमारे आश्रम पे बनाया जा रहा है सिद्धि करके, तो वो लोग बनवा सकते हैं। ये भी आपके लिए बहुत अच्छा है। तीसरा है व्यापार वृद्धि और नज़र उतारने के लिए। विशेष रूप से अगर आपकी दुकान है, कोई ऑफिस है, कोई कार्यालय है जहाँ पर प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा आती है, हर चीज़ में बाधा उत्पन्न होती है, कोई आपको रिस्पेक्ट नहीं करता, आप अच्छा करते हो लोग आपके साथ बुरा करते हैं, तो आपको इस दिन क्या करना है, एक सफ़ेद कपड़ा ले लेना है, थोड़ी सी सरसों, थोड़ी सी गेहूं, थोड़ी साबुत काली मिर्च और सात नींबू ले लेनी है।
अब क्या करना है, सफ़ेद कपड़ा बिछा लीजिए, उस पर गेहूं और सरसों की साथ साथ ढेरियां बना लीजिए, एक एक काली मिर्च और एक एक नींबू के दो टुकड़े करके हर ढेरी पर रख दीजिए। बाद सात माला वहीं बैठ करके ओम कपालिनी स्वाहा, ओम कपालिनी स्वाहा, ओम कपालिनी स्वाहा, इस मंत्र की आपको 108 मंत्र की एक माला काले हकीक की माला से जप करना है। काला हकीक ना हो आपके पास तो फिर आप रुद्राक्ष की सिद्ध माला हो तो आप रुद्राक्ष की सिद्ध माला से भी कर सकते हैं। ध्यान रखें, अच्छी संस्कारित माला आपके पास होनी चाहिए, सवा लाख जब से सिद्ध, वरना ये काम नहीं करती है। इस बात का ध्यान रखें, मंत्रों को सिद्ध करने में काफ़ी समय लगेगा आपको। और इस प्रकार से करते हुए आपको ओम कपालिनी स्वाहा का जप करना है। फिर सारी सामग्री जो है पोटली बना करके लाल मौली से गांठ बांध लीजिए और दुकान या घर में एक सिरे से आरंभ करके चारों गोनों कोनों पर घुमा लीजिए और फिर बाहर ले आइए। रात में जब होलिका दहन में जाएंगे तो इस पोटली को लेकर के जाइए और भगवान से अपनी परेशानियां और दरिद्रता से मुक्ति के लिए प्रार्थना करते हुए होलिका में आपको इसको डाल देना है। दोस्तों विश्वास मानिए, आप देखेंगे बहुत जल्दी आपके दुकान में जो भी सेल्स आदि डाउन हो गए थे, परेशानियां हो रही थी, दरिद्रता सी आ रही थी, वो सभी दूर हो जाएगी। सभी प्रकार की नज़र बाधा दूर हो जाएगी, व्यापार बाधा होगी तो व्यापार बाधा दूर होगी, हर प्रकार की बाधा जीवन से दूर हो जाती है। जिन लोगों के पास भी हत्ता जोड़ी है, आज के दिन आपको थोड़ी सी राख, होली ठंडी हो जाएगी, अगले दिन वहाँ से कम से कम एक या दो चुटकी राख आपको लेकर के आनी और आपके पास जो हत्ता जोड़ी है वो आपके उसके ऊपर इस राख को चढ़ा करके दो चुटकी सिंदूर के साथ, ऑरेंज वाले सिंदूर के साथ, और फिर आपको वहीं बैठ करके ओम महालक्ष्मी नमः या फिर ओम श्रीम ह्रीं श्रीम कमले कमलाले प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीम ह्रीं श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः। आप देखिए 40 दिन तक इस मंत्र का जप कर लीजिए, कैसे चमत्कारिक ढंग से आपके घर में पैसे की वर्षा होती है। कहता है मनुष्य धनवान होता है, हर प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा घर से दूर होती है। और साथ ही साथ अगर कोई कोर्ट कचहरी का केस लग गया हो, कोई परेशानी में पड़े हो, बाधा आ रही हो, तो वो सभी दूर हो जाती है। दोस्तों बहुत सारा आ, बहुत सारी उपाय होते हैं, आगे बताते जाऊंगी। नॉर्मल एक उपाय लास्ट बता देती हूँ। अगर किसी पर बुरी नज़र हो, ज़्यादा ना कर सके तो एक नारियल ले लीजिए, सात बार घुमाकर होलिका दहन में डाल दीजिए। और गोमती चक्र विशेष रूप से उपाय होता है। आपको जब होलिका दहन के बाद आप घर लौट के आएंगे तो एक चौकी पे आप लाल कपड़ा बिछा के लक्ष्मी माँ को स्थापित कर लें, या आप अपने पूजा घर पे ये काम कर सकते हैं। एक कटोरी में आपको पीला गुलाल लेना है और उसमें ग्यारह गोमती चक्र रखने हैं। ध्यान रखें, पूर्ण पूर्ण फलों की प्राप्ति के लिए आपको ग्यारह गोमती चक्र सवा लाख जप सिद्धि या अट्ठासी हज़ार कम से कम मंत्र सिद्ध करके आपको इसको घर पे स्थापित करना चाहिए। इससे आपके धन में वृद्धि होती है। और क्या करना है, वहीं बैठ करके आपको ओम नमो धनदाय स्वाहा, ओम नमो धनदाय स्वाहा इस मंत्र की एक माला और ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमल वासिन्यै नमः, क्या बोलना है, ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमल वासिन्यै नमः। कमलगट्टे की माला हो तो कमलगट्टे की सिद्ध माला से या फिर सवा लाख जप सिद्ध आप स्फटिक की माला से इस मंत्र का जप कर सकते हैं। और इस मंत्र का जप करने के बाद आप प्रणाम करके वहीं पे लक्ष्मी माता को उठ जाएं, अपने लक्ष्मी माँ को बोले कि हे माता रानी, जो भी मेरी दरिद्रता आ रही है, जो भी मेरी परेशानियां आ रही है पैसों की, धन की, वो सभी मेरे जीवन से दूर हो जाएं। और माता लक्ष्मी के चरणों से फिर पीला गुलाल और नौ गोमती चक्र उठा करके एक लाल कपड़े में बांध करके घर के शुद्ध स्थान पे या तिजोरी में आपको रख देना है। एक गोमती चक्र उसमें से लेकर अपने घर के ईशान कोण में दबाना है। किसी कच्ची मिट्टी में आप दबा सकते हैं, तुलसी के पौधे में दबा दीजिए, शमी के पौधे में दबा दीजिए, किसी भी गमले में दबा सकते हैं, बस कांटेदार पौधे में ना दबाएं, इस बात का ध्यान रखें। और एक गोमती चक्र आप अपने परिवार के सभी सदस्यों के ऊपर से वार कर घर में घुमा करके आप होलिका दहन वाले स्थान पर जा करके के आप उसमें डाल दीजिए। ओम ह्रीम नमः इस मंत्र को जपते हुए क्या बोलना है, ओम ह्रीम नमः, ओम ह्रीम नमः। बाकी दूसरे वीडियो में बताऊंगी कि अगर आपके वहाँ होलिका दहन नहीं होता है या नहीं होता है तो आपको क्या करना है दोस्तों। और भी बहुत सारी बातें हैं जो मैं आप सभी को बताऊंगी। तो दोस्तों इतना ही आज के लिए, और खुशियों के रंग में रंगने का त्यौहार है तो चलिए मिलकर मनाते हैं। जीवन में फिर से एक बार अपने तन और मन को रंगों से सरोबार करते हैं, अपने सारी दुख दुविधाओं, ब्लैक एनर्जी हो, किसी ने किया धरा हो, सभी को जल कर जलाकर राख करते हैं। तो चलिए खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे। छोटे से उपाय बताए हैं, एक इन्फॉर्मेशन है कब है होली, और साथ ही साथ होलिका में आपको क्या-क्या दहन करना है, होली की थाली में क्या-क्या रखना है, पूजा में क्या-क्या डालना है, हवा इसमें जो महायज्ञ करने जा रहे हैं यानी कि जो अग्नि दहन करने जा रहे हैं, होलिका दहन करने जा रहे हैं, उसमें आपको किस-किस चीज़ों की आहुति देनी है, वो सभी मैंने बताए हैं। आगे और कनेक्टेड रहिए, होली के पहले तक और भी ढेर सारे उपाय बताऊंगी। तो खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से इसे शेयर अवश्य करते रहे, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा उपाय कब किसकी लाइफ बदल दे। So love you all friends, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।